तो इतिहास में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डायनेस्टी या साम्राज्य या किंगडम जो भी आप कहें आ, उसका नाम आता है, जिसका नाम था वाकाटक साम्राज्य। वाकाटक जैसे हम लोग मॉडर्न पीरियड पढ़ते हैं, फिर पोस्ट मॉडर्न पीरियड पढ़ते हैं, तो वैसे गुप्ता या फिर पोस्ट गुप्ता या गुप्ता के पैरेलल में ही ये ये वाकाटक को ही पढ़ाया जाता है। जो बुंदेलखंड का या सेंट्रल प्रोविंस का जो रीजन था, मध्य प्रदेश, बुंदेलखंड और उत्तर प्रदेश का भी कुछ रीजन, जहाँ झांसी के आसपास का, ग्वालियर के आसपास का, बरार और नॉर्दर्न दक्कन, ठीक है, दक्कन का भी जो नॉर्दर्न पार्ट, ऊपर का पार्ट, ठीक है, गोदावरी रिवर के आसपास का रीजन, यहाँ पर वाकाटक साम्राज्य का उदय होता है। और ये लोग अजंता स्कूल ऑफ आर्ट, जो अजंता स्कूल ऑफ आर्ट जिसमें भगवान विष्णु, शिव की ना गुफाओं में काफ़ी मूर्तियाँ मिली हैं, ये सारा पेंटिंग्स मिला हुआ, तो अजंता स्कूल ऑफ थॉट ही एक डेवलप हुआ था आर्ट में, तो उसके ये लोग संरक्षक थे। इनका जो इंस्क्रिप्शन है, जो काफ़ी इंस्क्रिप्शन में इनको क्या कहा गया है, हरित पुत्रास भी कहा गया है। एविडेंसेस में, सोर्सेज में इनको हरित पुत्रास भी कहा गया है। इनके जो फाउंडर थे, फाउंडर क्या थे वाकाटक के, इन उनका नाम था Vindhya Shakti. Vindhya Shakti was the founder of Vakataka and the son of Vindhya Shakti was Pravarasena first. He performed Ashwamedha Yagya, और चार टाइम्स इसने अश्वमेध यज्ञ की थी, मतलब he was a great king. He also perform Vajapeya Yagya, Vajapeya Yagya भी ये करते हैं। और इन्होंने जो टाइटल अपने ली थी वो थी महाराजा धीराज एंड सम्राट। ये खुद को महाराजा धीराज और सम्राट कहते थे, मतलब टाइटल इनको ये दिया गया। इसके बाद आते हैं गौतमी पुत्र। अब ये गौतमी पुत्र सातवाहन वाले नहीं हैं, ये हैं वाकाटक वाले, सन ऑफ प्रवरसेन। देखो मैं वाकाटक वैसे काफ़ी डिटेल में पढ़ाया जाता है, इसमें कई सारी फैमिलीज़ हैं, उनका काफ़ी डिवीजन है, बट मैं इंपॉर्टेंट दोनों फैमिली को कंबाइन करके जो इंपॉर्टेंट राजा हैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ। गौतमी पुत्र जो प्रवरसेन का लड़का रहता है, ही वॉज इनसिग्निफिकेंट, ज़्यादा इनमें कुछ है नहीं, बट जो रुद्रसेन फर्स्ट है, इलाहाबाद के पिलर इंस्क्रिप्शन में ये कहा गया है कि he was suffer defeat from the hands of Samudragupta. तो समुद्रगुप्त फर्स्ट ने प्रभु प, प, जो गौतमीपुत्र के बाद जो रुद्रसेन फर्स्ट आते हैं उनको हराया था, यानी Samudragupta defeated Rudrasena first of Vakataka dynasty. उसके बाद में पृथ्वी सेन आते हैं, his reign was known as peace and prosperity. तो पृथ्वी सेन अपने अंपायर को बड़ा करते हैं, तो बस just he was a ruler. उसके बाद में जो इम्पोर्टेंट वाकाटक किंग हैं वो हैं रुद्रसेन सेकंड। मैंने इससे पहले रुद्रसेन थर्ड बोल दिया था गुप्ता वाले में, तो अगर आप वो वीडियो देखे हैं तो I am sorry for that. Actually ये रुद्रसेन सेकंड हैं।
इनकी शादी होती है प्रभावती गुप्त से। तो वाकाटक का और गुप्त का रिलेशन था। किस लिए रिलेशन बना था? क्योंकि ये दोनों मिलकर के शक को हराते हैं। शक जो बाहर से आए थे, ठीक है, और शक को हराना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि गुप्ता को वो चैलेंज कर रहे थे, गुप्त साम्राज्य को वो चैलेंज कर रहे थे, इसलिए गुप्त, अ, के जो चंद्रगुप्त सेकंड थे विक्रमादित्य, उन्होंने अपनी बेटी की शादी रुद्रसेन सेकंड से कर दी और ये दोनों फिर मिल करके किसको हराते हैं? शक को हराते हैं। एंड ही बिकेम वैष्णवाइट्स। कौन बन गया? रुद्रसेन वैष्णवाइट क्यों बनते हैं? ये इतिहासकार इसलिए बताते हैं क्योंकि जब ये प्रभावती गुप्त से शादी करते हैं रुद्रसेन, क्योंकि गुप्त, अ, काल में जितने भी राजा होते हैं वो वैष्णवाइट ही होते हैं, उनका स्टेट एम्बलम क्या होता है? गरुड़ होता है। तो वैष्णवाइट वाइफ से जब इनकी शादी होती है तो ये खुद भी वैष्णवाइट बन जाते हैं, भगवान विष्णु के उपासक बन जाते हैं। आफ्टर हिज डेथ, जब रुद्रसेन सेकंड की डेथ हो जाती है तो इनके छोटे-छोटे दो बच्चे रहते हैं, उनका नाम रहता है दिवाकर सेन और दामोदर सेन, दामोदर सेन और दिवाकर सेन। चूँकि वो छोटे रहते हैं तो इनकी जो पत्नी रहती है प्रभावती गुप्त, वो खुद साम्राज्य करती हैं। इतिहास में काफ़ी कम इस बात को इम्पोर्टेंस मिलती है, लेकिन ये सोचने वाली बात है कि प्रभावती गुप्त आज के लगभग पंद्रह, सोलह, सत्रह सौ साल पहले उन्होंने शासन किया था। ऑन बिहाफ ऑफ अपने बच्चों की बिहाफ पे दमा-, दामोदर और दिवाकर सेन के। प्रवर सेन सेकंड इसके बाद आते हैं, उन्होंने, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ये बालिय फैमिली से आते हैं। मैंने कहा ना कि कई सारी ब्रांच थी इसकी। इसने प्रवरपुरा नाम की एक सिटी बनाई थी, इसने रामचंद्र भगवान का एक टेंपल बनाया था और ये प्रवरपुरा को इस, इसकी कैपिटल भी थी। कंपोज्ड फेमस पोयम सेतुबंध किसने लिखा था? तो सेतुबंध प्रवर सेन सेकंड ने ही लिखा था। कालिदास किसके दरबार में रह करके मेघदूत लिखे थे? तो वो प्रवर सेन के ही दरबार में कालिदास ने रह करके मेघदूत की रचना की थी। और who was a Vakataka king, तो मतलब कालिदास वाकाटक दरबार में भी रहते हैं। Around second quarter, around second quarter of six century, यानी 550 के आसपास ये जो साम्राज्य है इसका विघटन होता है, सैटर्ड होता है, और कलचुरी जो साउथ से के आसपास रहते हैं वो इसको डोमिनेट कर लेते हैं, फिर कलचुरीज का शासन होने लगता है। तो ये वाकाटक के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन हमें पता होनी चाहिए।